दोस्तों, अब जो मैं आपको खबर बताने वाली हूं उसे सुनकर आपके कानों पर यकीन नहीं होगा, आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएगी कि ऐसे भी कुछ हो सकता है, ऐसा भी लिंक जो है वो सामने आ सकता है। मैं बात कर रही हूं कल वाली हत्या को लेकर, कल वाले मर्डर को लेकर, जिसमें अतीक और अशरफ की हत्या तीन आरोपी, तीन आरोपियों के जरिए कर दी जाती है और उस आरोपी के तमाम तरीके के जो सोशल मीडिया पर फोटो है वो अब वायरल किए जा रहे हैं। तेजी से सोशल मीडिया पर फोटो तैरने लगे हैं। एक फोटो तो ऐसा तैरा है दोस्तों कि उसे ही लेकर आपको मैं कह रही हूं कि यकीन कर पाना बेहद मुश्किल हो रहा है। और ये फोटो बल्कि कोई आम यूजर्स की तरफ से शेयर नहीं किया गया, बल्कि समाजवादी पार्टी में एक बड़े नेता आईपी सिंह की तरफ से ये फोटो शेयर करते हुए भाजपा सरकार के ऊपर सवाल उठा दिए गए हैं। भाजपा सरकार के साथ साथ भाजपा की बड़ी मंत्री स्मृति ईरानी पर भी सवाल खड़े कर दिए गए हैं। ये जो आप स्क्रीन पर तस्वीर देख रहे हैं दोस्तों, ये तस्वीर उन्हीं में से एक शूटर का है, लवलेश तिवारी का, जिसने कल गोली चलाई थी, atiq ahmed को मार गिराया था। उसी की तस्वीर है जिसको आईपी सिंह की तरफ से शेयर करते हुए लिखा गया है कि केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी का नजदीकी है ये शूटर, मैडम के इंटरनल कार्यक्रम में अंदर बैठा हुआ है ये गैंगस्टर। यानी कि स्मृति ईरानी का जो नजदीकी कार्यक्रम होता है, जो बहुत खासम खास लोग होते हैं, उसमें अतीक का शूटर लवलेश तिवारी क्या सीखने गया था मैडम से, ये सवाल आईपी सिंह की तरफ से उठा दिए गए हैं। और आगे कहा गया है कि न्यायपालिका में अब ताला लगा देना चाहिए। देश में BJP तालिबान सरकार है, जहां अदालतों की अब आवश्यकता नहीं है। कुछ ने तो दोस्तों बुलडोजर चलाने की भी मांग कर दी है इन तीनों आरोपियों के ऊपर कि इनके घरों पर बुलडोजर चलाया जाना चाहिए, जैसा कि उनके परिवार इनसे नाता तोड़ते हुए बात कर रहे हैं कि हमारा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन बुलडोजर चलाने की मांग जो है जोरों शोरों से उठा दी गई है। गोविंदा प्रताप सिंह की तरफ से लिखा गया है कि नोट, माफिया डॉन से संवेदना नहीं है, पर पुलिस कस्टडी में हत्या सरकार की नाकामी है, देरी है, लेकिन न्याय के लिए कोर्ट है। इससे पहले भी जिन माँ बाप की कमाई से बने घर पर बुलडोजर चले वो भी गलत था। ऐसे में यदि आपको विरोधी आपसे सवाल करते हैं कि बुलडोजर चलवाओ तो जवाब आपके पास नहीं है। मोहम्मद शहर अली नाम के यूजर लिखते हैं कि breaking, the killer of Atiq Ahmed seems to be known to union minister, यानी कि जो किलर है, जो अपराधी जिसने हत्या की है atiq ahmed की, वो जानकार है यूनियन मिनिस्टर, अ, स्मृति ईरानी का। उनके करीबी प्रोग्राम में वो खुद शिरकत करता हुआ जो फोटो है उनके करीबी प्रोग्राम का, जहां पर बेहद करीबी लोग, खासम खास लोग आए हैं, उसमें ये शूटर भी शामिल है, जिसकी फोटो अब तेजी से सोशल मीडिया पर सर्कुलेट की जा रही है। श्रुति शर्मा नाम की यूजर लिखती है कि हत्या करने के बाद हत्यारे द्वारा जय श्री राम का नारा लगाने से ज्यादा दुर्भाग्य हिंदू धर्म के लिए और कुछ भी नहीं हो सकता है। इतना प्यारा नारा दोस्तों, जय श्री राम, और उस नारे को क्या से क्या इन तथाकथित लोगों ने बना दिया है। हिंदू धर्म को बचाने की बात करते हैं, इन दरिंदों ने इसे पूरी तरह बर्बाद कर दिया है। ये श्रुति की तरफ से ट्वीट किया गया है। वर्षा सिंह लिखती है कि जय श्री राम बोल के कल को किसी को भी मार दोगे और लोग जश्न मनाएंगे। वाह, ये सारी बातें सोशल मीडिया पर रखी जा रही है दोस्तों। लेकिन अब मैं जो सवाल आपके सामने रखने जा रही हूं उससे राम राज्य वाले प्रदेश पर जरूर सवाल खड़े हो रहे हैं। पहला, जब योगी बाबा ने खुद कहा है, आपको पता होगा कई इंटरव्यू में, कई सभाओं में, कई जो है सार्वजनिक मंचों पर योगी बाबा की तरफ से कहा गया है कि यूपी से सारे गुंडे बदमाश भाग गए हैं, या तो जेल में बंद है या तो उत्तर प्रदेश छोड़कर भाग चुके हैं। फिर ये तीनों आरोपी जेल के बाहर क्या कर रहे हैं? यानी जिसने कल हत्या को अंजाम दिया था वो कोई साफ सुथरे बैकग्राउंड का नहीं है दोस्तों, कोई साफ सुथरी छवि वाला नहीं है। इन लोगों पर कई मुकदमे दर्ज हैं। इस हत्याकांड में शामिल एक शूटर यूपी के कासगंज जिले का रहने वाला है। जी हाँ, जीआरपीएफ पुलिस हत्याकांड में वो जेल भी जा चुका है। जेल से छूटने के बाद वो कासगंज से बाहर चला गया था। जानकारी के अनुसार प्रयागराज के धूमनगंज मेडिकल कॉलेज में atiq ahmed और अशरफ को गोली मारकर हत्या करने में जो शामिल शूटर है अरुण मौर्य, वो कासगंज के गांव बघेला पुख्ता का रहने वाला है। गांव में उसे अरुण मौर्य उर्फ कालिया के नाम से जाना जाता है, जिसने पुलिस की हत्या की थी और जेल भी गया था। जबकि दूसरा आरोपी सनी के खिलाफ चौदह मामले दर्ज है दोस्तों, और वो हिस्ट्री शीटर घोषित होने के बाद भी फरार चल रहा था। जबकि लवलेश तिवारी के घर वालों का कहना है कि वो एक, अगर मैं रिपोर्ट की हवाले से कहूं तो प्रयागराज का जो घटनास्थल में लवलेश तिवारी जो पकड़ा गया है वो बांके जिले का रहने वाला है, बांका का। वो इससे पहले भी जेल जा चुका है। उनके पिता ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि परिवार का उनसे कोई लेना देना नहीं है। लवलेश तिवारी की मां आशा ने एएनआई से बातचीत करते हुए कहा कि वो एक धार्मिक लड़का था, पता नहीं उसके नसीब में क्या लिखा था। तो इस तरीके से इस परिवार वालों का जो बयान है वो सामने आ रहा है। लेकिन इनके बैकग्राउंड अगर खंगाले जाए तो कोई हिस्ट्री शीटर है, तो किसी ने हत्या की है, तो कोई जेल जा चुका है, कोई फरारी काटा हुआ है, लेकिन फिर भी ये उत्तर प्रदेश में खुलेआम घूम रहा है, खुलेआम घूम रहा था। इनफैक्ट घूम रहा नहीं, अब तो जेल के सलाखों के पीछे है। लेकिन ऐसे खतरनाक खतरनाक हिस्ट्री शीटर जब उत्तर प्रदेश में बंद हो गए थे, उत्तर प्रदेश छोड़कर चले गए थे, तो फिर ये कहाँ से आ गए? ये किस खेत के मूली थे जो अचानक से उगे और दो लोगों को मार के चले गए, मा, मार कर खुद को सरेंडर कर दिया। यानी कि पुलिस के सामने, पुलिस सिक्योरिटी के सामने, हाई लेवल की सिक्योरिटी वहां पर हत्या को अंजाम दिया और फिर पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया। तो अब आप ये सवाल जो है ये उठना शुरू हो गया है कि योगी बाबा जो दावा कर रहे थे वो दावा क्या है भाई? और जिस तरीके की तस्वीरें सोशल मीडिया पर आ रही है, आईपी सिंह और तमाम यूजर्स शेयर कर रहे हैं, उसको भी देख करके अंदाज़ा लगाइए कि बार-बार एक पार्टी का नाम जो है ऐसे आरोपी हत्यारों के साथ जुड़ जाना, ये अपने आप में कैसा सवाल है दोस्तों। क्योंकि हम तो आपको खबर फैला, जो खबर है वो बता रहे हैं, जो सच्चाई है, जो लोगों के हवाले से लिखा जा रहा है, वो मैं आपको बता रही हूँ। मेरा खुद का अपना पर्सनल ओपिनियन नहीं है। जो नेता, जो आरोप प्रत्यारोप लग रहा है, दोनों तरफ के आरोप प्रत्यारोप आपको दिखा रहे हैं। कैसे कल जो है हत्या हुई और स्वतंत्र देव सिंह की तरफ से ट्वीट आया, पाप पुण्य की बात की गई, लेकिन उस ट्वीट को भी डिलीट कर दिया गया। तो ये तमाम चीज़ें उत्तर प्रदेश की राजनीति में निकलकर सामने आ रहा है कि कैसे एक तरफ तो पुलिस प्रशासन पूरा लॉ एंड ऑर्डर सवालों के घेरे में है, लेकिन जो तस्वीर जो सामने से आ रहा है उस पर भी कई सवाल नेताओं के जरिए, विपक्ष के जरिए उठाने शुरू कर दिए गए हैं। राजनीति इस पूरे मामले में गर्माती हुई ज़बरदस्त तरीके से दिखाई दे रही है। अब इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं दोस्तों, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हर अहम जानकारी, हर अहम अपडेट आप तक साझा कर सकूं और आप इन तमाम खबरों को जान सके कि देश में चल क्या रहा है, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया आपको क्या दिखा रही है वो आप अच्छे से जान रहे हैं।